Hey guys welcome back to my channel good morning हम मूव होने लगे हैं अपना ओंटारियो से जाने लगे Newfoundland और आज हमारा डे वन है। अभी हम सुबह निकले थे छः बजे, साढ़े छः बजे। और अब बज गए हैं टाइम मेरे को लगता है दस, साढ़े दस हो गए हैं और हम काफ़ी आगे आ चुके हैं। चार पाँच घंटे हमने ड्राइव कर ली, चार घंटे। अभी हम ऑन रूट पे रुके थे। थोड़ी सी ब्रेक और ब्रेकफास्ट करते हैं। हमने अभी पास्ता खाया। <laughs> दिखाता हूँ आपको मैं ऑन रूट कितना बढ़िया है यहाँ। यहाँ पे ऐसे ना ऑन रूट बने होते हैं। आप सारा भी यहाँ पे अपनी गाड़ी पार्क करो, आराम से घूमो फिरो। ये पीछे ट्रक पार्किंग पे लगे हुए हैं, अंदर खाने पीने के लिए सब मिलता है यहाँ पे। फुली लोडेड है भाई, टैची, टायर पीछे तक फुल लोड भरा हुआ है। अंदर से आपको दिखाता हूँ मैं। ये देखो, पूरा भरा बड़ा टैची। चलो जी, अब हम सीधा निकल लिए हैं बिना ज़्यादा ब्रेक लिए, क्योंकि हमने आज पहुंचना भी है एडमिंस्टन, क्योंकि आज का ट्रिप जो है थोड़ा लंबा है। डे वन हमने थोड़ा एक घंटा एक्स्ट्रा रखा था। टोटल आज हमारी ग्यारह घंटे की ड्राइव है, जिसमें हमने कवर करना है तकरीबन ग्यारह सौ किलोमीटर। ठीक है, ये देखो भी कितने किलोमीटर अभी हमारे पड़े हुए हैं। बस सीधा ही जा रहे हैं, रास्ता बहुत ही अच्छा, व्यूज़ इतने अच्छे, सीधा क्रूज़ पे गाड़ी लगाई है और बस चली चलो आप, कहीं ब्रेक नहीं लगनी। कितने 200-300 किलोमीटर तो बिना ब्रेक लाए निकल जाते हैं, बिल्कुल पता तक नहीं लगता। व्यू चेक करो साथ साथ। ये मैडम बैठी है मेरी, फ़ोन चला रही है, बस चौकड़ी मार के ऐसे ही बैठ रहना इसने। <laughs> हमारे डे डे वन कल हमने कंप्लीट कर लिया था। डे वन में हमने गाड़ी चलाई तकरीबन ग्यारह, साढ़े ग्यारह सौ किलोमीटर, जो कि मैंने बारह घंटे में करा ड्राइव। सुबह साढ़े छः में Brampton से निकला था और अब बज गए और साढ़े छः साढ़े छः बजे सुबह मैं Brampton से निकला और रात को मैं एडमिंस्टन पहुंच गया था। मतलब न्यू ब्रुंसविक से पहले एक थोड़ा शहर आता है एडमिंस्टन, मैं वहाँ पहुंच गया था शाम को सात बजे। और बीच में एक आधा स्टे लिया मैंने, दो तीन स्टे लिए दस दस पंद्रह पंद्रह मिनट के, जिसमें हम वॉशरूम वगैरह या खाने पीने के लिए हम रुके थे। और अगर कोई भी बंदा गाड़ी लेके आ रहा है ना Brampton से, मेरे पास जैसे ब्रांड न्यू मैंने अभी कार ली थी छः महीने पहले, तो मेरे को अपनी गाड़ी के साथ ही मूव होना था क्योंकि मेरे को वहाँ भी कार चाहिए। तो मैंने ऐसे प्लान किया, डे वन मैं न्यू ब्रुंसविक तक आ गया, न्यू ब्रुंसविक से थोड़ा पहले। और अब आज हमारा डे टू है। और यहाँ पे ना एक न्यू ब्रुंसविक पहले एडमिनिस्ट्रेशन शहर में ना एक होटल है, ला रोमा होटल मोटल करके, है ना। तो वो बहुत ही चीप होटल है, ठीक है, बहुत ही बढ़िया है। और ऐसा नहीं आप रात रुको, प्रॉपर बढ़िया है सारा कुछ। आप खाना मैं घर से लेके आया था कल के लिए तो, और अंदर माइक्रोवेव वगैरह, ठीक है, पानी, वॉशरूम सब एकदम फर्स्ट क्लास है, हीटर वगैरह सब लगा हुआ है, कोई दिक्कत नहीं आती। मैं आपको दिखाता हूँ लोकेशन। और होटल का जो प्राइस है ना वो एट्टी डॉलर्स है पर नाइट, बहुत ही चीप है। मुझे लगता नहीं है कि इससे सस्ता मैंने कहीं मतलब सर्च किया था गूगल पे, इससे कम मुझे नहीं मिल रहा था कोई भी। लेकिन ये सबसे, और ये हाईवे के बिल्कुल साथ है, मतलब हाईवे मेरे को लगता है आधा मिनट, मिनट्स मतलब थर्टी सेकेंड्स दूर है यहाँ से।
बाहर ही हाईवे है बिल्कुल। हाईवे के बिल्कुल ऊपर होटल बना हुआ है। आपको ये नहीं कि बहुत सिटी के अंदर जाना आपका टाइम वेस्ट होगा, बिल्कुल भी नहीं है। आप सर्च कर लेना, अगर कोई भी ट्रैवल कर रहा है ना Brampton टू नोवा स्कोशिया आ रहा है या फिर आप जा रहे हो न्यू Newfoundland, ठीक है, तो इस वे से अगर आप आ रहे हो तो आप ये होटल ले सकते हो। मुझे तो सही लगा और इससे सस्ता मुझे लग, मिला नहीं था कोई भी। ये है जी होटल, ये है जी होटल पूरा, ठीक है। एक यहाँ सारे रूम्स बने हुए हैं, ठीक है। अपना ये था तीन नंबर, ठीक है, ये प्रॉपर बना हुआ है। स्नो वगैरह काफ़ी ज़्यादा है यहाँ पे, क्योंकि थोड़े दिन पहले स्नो स्टॉर्म आया था। चलो अब हम निकल लिए हैं सीधा भाई, बिना टाइम वेस्ट किए, बिकॉज टाइम बीतता जा रहा है और आज की ड्राइव भी काफ़ी लंबी है। चलो
बैठी है मेरी मैडम, ये रही,
हाय।
ये ले।
सीधा आ गया हाईवे पे। आप देखो व्यू चेक करो, मतलब होटल जो हमारा था बिल्कुल मतलब एक मिनट की दूरी पे था और साथ ही हाईवे था। हाईवे के आप व्यूज़ चेक करो कितने मज़ेदार है।
यहाँ पेट्रो कनाडा का था कोई, यहाँ पे मैंने कहा रुक जाते हैं। पहाड़ बने हुए हैं बर्फ़ के पूरे, ये हाईवे के साथ ही था बिल्कुल। मैं कहा रुक जाते हैं यहाँ पे और देखें थोड़ा सा बढ़िया, खाए पी खाएं पिए कुछ, वॉशरूम वगैरह जाएं।
अब हम निकल लिए हैं सीधा नोवा स्कोशिया और अब हमने रुकना नहीं है बिल्कुल भी। अब हमें सीधा शिप टर्मिनल पे रुकना है शाम को सीधा, बिकॉज रास्ता अभी भी बहुत ज़्यादा लंबा है, ठीक है ना। टाइम वेस्ट नहीं करना, बीच में टाइम बहुत ज़्यादा वेस्ट हो जाता है बिकॉज ना इतने जैसे ओंटारियो में क्या है ना कि बहुत सारे ऑन रूट आते रहते हैं। इसमें क्या है कि सिटी के थोड़ा सा अंदर जाना पड़ता है, तब जाके कोई आपको पेट्रोल पंप या गैस पंप जिसे हम बोलते हैं वो मिलेगा या कोई स्टॉप मिलेगा, ठीक है।
फाइनली हम पहुंच चुके हैं जी नोवा स्कोशिया फेरी टर्मिनल। और आज जो रास्ता था ना बहुत ही ज़्यादा बढ़िया था। अभी लॉन्ज एरिया में जाके आए हम, आप चेक करो ज़रा लॉन्ज एरिया कैसा है इनका।
It's super.
बहुत ही ज़्यादा बढ़िया लॉन्ज एरिया था, एयरपोर्ट के जैसा लॉन्ज एरिया था इनका, ठीक है। और जो फेरीज हैं ये आपको दिखाता हूँ मैं, कितनी बड़ी बड़ी हैं। ये मेरे पीछे दो फेरीज खड़ी हुई हैं। इन मेरे को लगता है इनमें से मुझे पता नहीं अभी कि कौन सी फेरी चलनी है। सारे ट्रक्स जितने भी यहाँ पे खड़े हुए हैं ना, अब मेरे पीछे देख लो, जितने सारे ट्रक्स खड़े हैं ना, ये सारे इसी फेरी में जाने हैं। बहुत ज़्यादा बड़ी फेरी है, शिप की तरह ही है, जैसे बड़ी कार्गो शिप होती है। पर जो मज़ा आ गया वैसे, जो आज का व्यू था ना, हम चले थे एडमिंस्टन से, जो नॉर्थ सिडनी का जो व्यू था ना वो अमेजिंग था, अमेजिंग, जन्नत लग रही थी, जन्नत, इतने ज़्यादा बढ़िया व्यू था।
बाकी अभी रात को चलनी है आ, सवा बारह बजे फेरी चलनी है। सवा ग्यारह बजे। <laughs> दो घंटे पहले चेक इन टाइम है हमारा। और उसके बाद देखते हैं सुबह मेरे को साढ़े सात बजे पहुंच जानी है फेरी। फिर आपको पहुंच के बताएंगे कि कैसा रहा फेरी का एक्सपीरियंस। ठीक है अभी तक तो बहुत बढ़िया एक्सपीरियंस रहा। हमारा डे टू था डे टू कंप्लीट हो गया। आज हमारा डे टू था पर डे टू का जो एक्सपीरियंस था बहुत ही बढ़िया था। कैसा था? मस्त। ये सारे व्हीकल्स इसी शिप में जाने हैं सारे। अब देख लो कितना बड़ा इसका कार्गो एरिया होगा। ये देखो मैडम। <laughs> ये खड़ी है अपनी गाड़ी भाई साहब ओवरलोडेड गाड़ी। <laughs> ये बंदा स्नो साफ कर रहा है। पूरी देखो भरी पड़ी है यहाँ तक। गाड़ी लॉक खोल दे। चलो अभी हमारी टर्न आ गई है। ये बंदा हमें गाइड कर रहा है। अभी हमारे पास ही स्कैन करेगा पहले। इसे हमारी गाड़ी गाड़ी के पास ही स्कैन करने हैं। गाड़ी का पास हमारे दोनों की टिकट स्कैन हो गई हैं। अब उसने गाइड कर दिया हमने कि इधर जाओ आप। गाड़ी हम पे जा रहे हैं। हम शिप के अंदर आपको दिखाते हो कितना बड़ा शिप का माउथ है। उसके अंदर जाके पार्किंग करनी है हमने। ये देखो ये स्पेशल ना ये पुल बना रखा है जिस पे हम अभी जा रहे हैं ना, सामने आपको दिख रहा है जो रास्ता, ये स्पेशल ना पुल बना रखा है, इसके ऊपर चढ़ के हमने जाना है। ये देखना कितना बढ़िया बना रखा है पुल। ये सीधा इसके ऊपर चढ़े हैं और ये अब हम वेटिंग में खड़ जाएंगे दो मिनट, सभी धीरे धीरे करके अंदर जाएंगे। ठीक, तो चलना स्टार्ट हो गए हैं। अब देख लो एंट्रेंस आप कितनी ज़्यादा बड़ी है। शिप का माउथ देखो जहाँ पे हम गाड़ी एंटर कर रहे हैं कितना ज़्यादा बड़ा है। ठीक है, ये देखो कितना ज़्यादा बड़ा एरिया है। एंटर हो गए हैं, पूरी शिप ही है अभी, ये स्टार्ट हो गई है। एंटर हो गए हैं शिप के अंदर। ये सामने आप देख रहे हो ट्रक्स लगे हुए हैं जो साइड पे दीवारों के लगे हुए हैं ना, ट्रक के ट्रेलर्स लगे हुए हैं इतने बड़े बड़े। और वो गाड़ियाँ देखो कितनी छोटी लग रही हैं ट्रक के सामने। वो गाइड कर रहा है बंद। यहाँ पे ना हर जगह गाइड गाइड आपको करने वाले होते हैं, हर जगह बंदे खड़े होते हैं, प्रॉपर गाइड करते हैं। अभी भी अंदर अंदर जा ही जा रहे हैं बिकॉज उसने कहा था कि सीधा आपने जाना, अभी सीधा जा ही जा रहे हैं हम बिल्कुल। और ये आगे जाके हमने बेसमेंट में पार्क करनी है सेकंड लेवल पे। ये गाड़ी नीचे गई है, इसने हमने हमें हमने यहाँ पे अभी रुक जाना है। ये सीधा जा ही जा रहा है अभी तो। अभी देख लो कितनी ज़्यादा बड़ी शिप है। मतलब लिटरली मैंने अपनी लाइफ में कभी इतनी बड़ी शिप तो नहीं देखी। हम तो चंडीगढ़ वाले में ही वो जो पेंडल वाली शिप है उसी पे ही गए थे। <laughs> ऐसी बड़ी शिप पे तो मैंने कभी ट्रैवल नहीं किया। ये देखो ये बंदा कह रहा है कि अब यू टर्न लेके गाड़ी पार्क करो। देखो अभी बिल्कुल लास्ट में हमारी गाड़ी लगी है, यहाँ पे शिप ख़त्म हो रही है मुझे जहाँ तक लगता है। यहाँ पे अब हमें गाड़ी पार्क करनी है। शिप के अंदर एंटर कर गए हैं हम। रूम दिखाता हूँ आपको भाई साहब, क्या बढ़िया रूम है।
ये चेक करो भाई साहब, दो इसमें बेड लगे हुए हैं, ठीक है, विंडो व्यू है, ये इसमें मिरर लगा हुआ है, इधर अपना हेयर ड्रायर और ये क्लोज वॉशरूम है, और इधर पूरा व्यू आएगा विंडो से आपको बाहर का पूरा समुंदर का, बहुत ही प्यारा रूम। अब हम आ गए, अब हम करेंगे रेस्ट, ठीक है। आज का दिन बहुत ही अच्छा गया, ये मौका बार बार तो नहीं आता, लेकिन जो हम मूव हो रहे हैं ओंटारियो से Newfoundland, और जो ये जर्नी है ना रोड ट्रिप की, बहुत ही औसम जर्नी है, मेरे को बता नहीं सकता। रास्ते में इतने अच्छे अच्छे व्यूज आए, ठीक है, और उसके बाद हमारी फेरी भी है, जैसे शिप पे हम अब ट्रैवल करें, बिकॉज यहाँ पे बाय रोड नहीं है, नोवा स्कोशिया Newfoundland के बॉर्डर तक आपको बाय शिप ही जाना पड़ता है, बाय रोड तो नहीं है। और हमारा शिप का भी एक्सपीरियंस हो गया। मेरे को बड़ा लाइक क्रेज था कि क्रूज पे जाना है, लेकिन ये क्रूज तो नहीं है, लेकिन क्रूज से कम भी नहीं है, बहुत ज़्यादा बड़ा शिप है। आपको एंट्रेंस की वीडियो आपने देख ही ली कि कैसे हम शिप के अंदर एंटर कर रहे हैं, ठीक है। बहुत ही मतलब मज़ेदार सारी चीज़ें, सारा एक्सपीरियंस बहुत मज़ेदार रहा इसमें। अब नाइट स्टे यहाँ पे करते हैं, उसके बाद सुबह आपको उतर के बताते हैं कि डे थ्री हमारा फाइनल, हम Newfoundland पहुंच जाएंगे। और फेरीज आप पहले ही बुक करवा लेना, बिकॉज विंटर्स में क्या है ना कि विंटर में तो सीट मिल जाती है, लेकिन अगर आप समर में ट्रैवल करने का प्लान कर रहे हो ना, तो आप फेरी पहले से ही बुक करवा लो, ठीक है, उस हिसाब से आप प्लान आउट करो। और विंटर्स में क्या है कि वेदर जरूर चेक करके आना, बिकॉज अगर कोई स्नो स्टॉर्म है तो आप स्टक हो जाओगे, बिकॉज नोवा स्कोशिया में बहुत ज़्यादा स्नो स्टॉर्म आते हैं। रिसेंटली दो दिन पहले इतना ज़बरदस्त स्टॉर्म आया था और स्ट्रेट इमरजेंसी लग गई थी जिसमें, ठीक है। तो वेदर वगैरह आप चेक करके आना सारा। बाकी हम सुबह आपको मिलते हैं, बताते हैं कैसा रहा एक्सपीरियंस रात को शिप का, और बाद में ऊपर जाके घूम घूम के आते हैं। अभी जो टॉप इसका डेक है वहाँ पे जाते हैं और देखते हैं कि कैसा व्यू है। मैं तो फर्स्ट टाइम ट्रैवल कर रहा हूँ। मिलते हैं फिर आपको सुबह। Hey guys, good morning. Day three हमारा स्टार्ट हो गया है और डे थ्री हम पहुंच गए Newfoundland. शिप अभी जस्ट उतारा शिप ने।
Started with time.
<laughs> टीम अभी हम टीम रुके थे क्योंकि सुबह सुबह भूख लगी थी, अभी शिप से जस्ट उतरे हैं, साथ में ही पोर्ट है, गाड़ी उठाई और टिम आ गए हैं। आज देख लो, एट नाइन्टी एट किलोमीटर से जाना है, नौ घंटे की ड्राइव है। सुबह सुबह के अब आठ पच्चीस हुए हैं, शाम को पाँच पच्चीस पे हम पहुंच रहे हैं। लो जी निकले हैं हम टिम हॉर्टन से क्योंकि लेट होते जा रहे हैं। फटाफट टिम लिया और अपना रास्ते में खाते पीते अब जाएंगे। स्नो देख रहे हो सामने पहाड़ बने हुए हैं स्नो के। अब उन्हें पहले गैस भी भरवानी है, पहले गैस फुल्ली करवा लेते हैं क्योंकि भरोसा नहीं है मुझे यहाँ पे, क्योंकि ओंटारियो में तो बहुत अच्छे पंप्स वगैरह आ जाते हैं रास्ते में, लेकिन यहाँ का मुझे भरोसा नहीं क्योंकि नोवा स्कोशिया में भी ऐसे ही हुआ था, बहुत देर देर बाद गैस पंप आ रहे थे। चलो हम सीधा पहले गैस भरवाते हैं गाड़ी में, फिर चलते हैं।
गैस फिल करा लें गाड़ी के अंदर। ये देखो भाई साहब, सनराइज हो रखा है, पूरा अच्छी धूप निकली हुई है, बहुत ज़्यादा वेदर अच्छा। मगर तीनों दिन हमारा ना जो वेदर था वो बहुत अच्छा था। मुझे एक भी दिन रास्ते में स्नोफॉल नहीं मिली, वेदर बिल्कुल क्लियर, रोड बिल्कुल साफ थी।
चलो अब हम बात कर लेते हैं साथ साथ एक्सपेंस की। टोटल एक्सपेंस हमारा कितना आ गया। देखो सबसे पहले होटल का एक्सपेंस, जिसमें हमने जिसे हम मोटल बोलते हैं, जो हमने सिर्फ रूम रूम लिया था, उसका था हमारा एटी डॉलर्स। उसके बाद हमारा गैस का एक्सपेंस आ गया, fuel cost. Fuel cost somewhere around three hundred three fifty लगा लो आप, गाड़ी की एवरेज अच्छी थी। टोटल Brampton से लेके Newfoundland घर तक जो हमारा फ्यूल कॉस्ट आया वो आया था थ्री फिफ्टी के अराउंड, ठीक है। उसके बाद आ गया फूड कॉस्ट। जो फूड की कॉस्ट आई अब तीनों दिनों की, एक दिन को मैं घर से लेके आया था, बीच बीच में मैं बाहर से खाया और दो दिन तो टोटल बाहर से खाया, टोटल आ गया हमारा डेढ़ सौ डॉलर के अराउंड, ठीक है। उसके बाद आ गया फेरी कॉस्ट, कि जो फेरी की कितनी कॉस्ट है, जिसमें हमारी गाड़ी की कॉस्ट और दो बंदों की टिकट्स और एक कैबिन की जो हमारा रूम था, उसकी कॉस्ट थी हमारी टोटल सब मिला के थ्री फिफ्टी डॉलर्स। अब टोटल कर लें इन सब ची-, इन सब चीज़ों का तो लगभग लगभग एक हज़ार डॉलर के हमारे कॉस्ट आई है। ये टोटल मूविंग कॉस्ट आई है जो Brampton से लेके Newfoundland की, ठीक है, जिसमें हम गाड़ी खुद की लेके आए हैं। अगर ये गाड़ी हम शिप करवाते हैं या किसी बंदे के थ्रू है, किसी एजेंसी के थ्रू लेके आते हैं, तो आपकी कॉस्ट तीन गुना हो सकती है, क्योंकि मैंने भी ये सारा एस्टिमेट पहले लिया था। लो जी, हो गई है रात और हम पहुंच गए हैं घर अपने। बहुत ज़्यादा थक चुके हैं। एस्टिमेट था साढ़े पाँच बजे पहुंचने का, लेकिन पहुंच पहुंच गए हम साढ़े सात बजे, ठीक है जी। बहुत ज़्यादा थकावट हो चुकी है, तीन दिन का ट्रैवल था, बहुत अच्छा रहा ये ट्रिप, बहुत मज़ा आया। कोई भी डाउट आप कमेंट सेक्शन में पूछ लेना, वीडियो को लाइक करना, शेयर करना। मिलते हैं किसी नेक्स्ट व्लॉग में। Thank you so much for watching.